कलमना पुलिस ने चोरी के दो अलग अलग मामलों में दो नाबालिग आरोपियों समेत तीन चोरों को गिरफ्तार किया है। इन दोनों मामलों में पुलिस ने दो लाख सत्रह हजार रुपए का माल भी बरामद किया है। पकड़े गए आरोपियों में तड़ीपार अपराधी अब्दुल रहमान उर्फ रम्मू शामिल है, जो कि अपने दोनों नाबालिग साथियों के साथ मिलकर शहर में चोरी की वारदातों को अंजाम दिया करता था।
पकड़े गए आरोपियों में तड़ीपार अपराधी अब्दुल रहमान उर्फ रम्मू उम्र तेईस वर्ष शांतिनगर निवासी, दीपक चंद्र बघेल उम्र तेईस वर्ष विजयनगर कलमना निवासी और प्रतीक तरुण यादव उम्र उनतीस वर्ष संघर्ष नगर वाठोड़ा निवासी का समावेश है। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार फरियादी देवीदास श्रीराम टिपले उम्र चौंतीस वर्ष बेले नगर कामठी रोड कलमना निवासी अपनी दुपहिया क्रमांक एम एच इकतीस डी एल तिरानवे ग्यारह से तीस जनवरी की सुबह चार बजे कलमना मार्केट में काम पर गए हुए थे। उसी दौरान मार्केट गाला नंबर एक के सामने उन्होंने अपनी गाड़ी पार्क की थी। काम खत्म होने के बाद नौ बजे जब वो घर जाने के लिए गाड़ी के करीब पहुंचे तो उन्हें अपनी गाड़ी गायब दिखी, जिसके बाद उन्होंने पुलिस में शिकायत की। पुलिस ने जांच के दौरान ही डिप्टी सिग्नल परिसर में पेट्रोलिंग के दौरान एक नाबालिग युवक को पुराने आरटीओ कार्यालय के सामने मैदान से काले रंग की गाड़ी से जाते हुए दिखाई दिया। हालचाल संदिग्ध लगने के बाद जब उसे रुकवाकर पुलिस ने उससे पूछताछ की तो वो गाड़ी का कोई भी कागजात पेश नहीं कर पाया। उसके बाद पुलिस थाने लाकर उसे इस गाड़ी के बारे में और अधिक पूछताछ करने पर उसने अपने एक नाबालिग साथी व आरोपी अब्दुल रहमान उर्फ रम्मू के साथ मिलकर दोपहिया चोरी की इस वारदात को अंजाम देने की बात कबूली। आपको बता दें कि रम्मू तड़ीपार आरोपी है और वो अपने इन दोनों नाबालिग साथियों के साथ मिलकर शहर में वाहन चोरी की वारदातों को अंजाम दे रहा था। पुलिस ने उसके बाद इस नाबालिग समेत आरोपी अब्दुल रहमान को भी गिरफ्तार कर लिया। इन तीनों की निशानदेही पर पुलिस ने जुने कामठी, यशोधरा नगर, कोराड़ी, शांतिनगर पुलिस थाना परिसरों से चुराए हुए चार अन्य दुपहिया वाहन भी बरामद किए। पकड़े गए वाहनों की कुल कीमत एक लाख चालीस हजार बताई जा रही है। चोरी के दूसरे मामले में सात अप्रैल के दौरान फरियादी शिवाकांत बद्री प्रसाद त्रिपाठी उम्र अड़तालीस वर्ष धर्मनगर जय स्तंभ चौक कलमना निवासी अपने घर को ताला लगाकर सतना मध्य प्रदेश में किसी काम के चलते हुए गए थे। जब तेरह मई को वो अपने घर वापस पहुंचे तब उन्हें घर में चोरी होने की बात पता चली। अज्ञात चोरों ने उनके मुख्य दरवाजे का ताला तोड़कर अंदर प्रवेश किया था और बेडरूम में रखी लोहे की अलमारी से सोने, चांदी और अन्य सामान समेत छियालीस हजार रुपए का माल चुरा लिया। साथ ही पड़ोस में रहने वाली महिला संगीता बंजारे के घर से भी दो एचपी के सिलेंडर चोरी किए। इन दोनों मामलों की जांच में पुलिस ने दीपक बघेल को गिरफ्तार किया, जिसने अपने साथी प्रतीक यादव के साथ मिलकर इन चोरियों की वारदातों को अंजाम देने की बात कबूली। दोनों आरोपियों को हिरासत में लेकर पूरी कार्रवाई में कुल दो लाख अठारह हजार सौ रुपए का माल जब्त किया गया है। ये कार्रवाई डीसीपी श्रवण दत्त के मार्गदर्शन में थानेदार देवेंद्र सिंह ठाकुर के सहायक पुलिस निरीक्षक राहुल सावंत और अन्य पुलिसकर्मियों ने की है।
कळमना पोलीस स्टेशनच्या एरियामध्ये तसेच इतर nagpur सिटीमध्ये सुद्धा घरफोड्यांचे प्रमाण खूप वाढलेलं होतं. त्यामुळे अ, माननीय पोलीस उपायुक्त साहेब झोन पाच अ, यांच्या मार्गदर्शनाखाली तसेच अ, वरिष्ठ पोलीस निरीक्षक ठाकूर साहेब यांच्या मार्गदर्शनाखाली कळमना पोलीस स्टेशनच्या टीम कार्यरत होत्या. हे काम करत असताना गुप्त बातमीदारामार्फत माहिती मिळाली होती की अ, हे चोरी करणारा जो आरोपी आहे तो विजयनगर परिसरामध्ये राहत आहे. त्याच्यावरून आम्ही अ, आरोपी दीपक बघेल यास अ, ताब्यात घेतलं होतं. त्यास ताब्यात घेऊन अ, त्याच्याकडे चौकशी केली. चौकशीच्या अ, मध्ये समजलं की त्याचा अजून एक साथीदार होता प्रतीक यादव. या दोघांनी मिळून ते घरफोड्या केलेल्या होत्या. दोन्ही आरोपींना आम्ही अटक केलेलं आहे आणि अ, त्यांच्याकडून कळमना पोलीस स्टेशनच्या हद्दीमधील दोन घरफोडी आणि यशोधरा अ, पारडी पोलीस स्टेशनच्या हद्दीमधील एक घरफोडी अशा तीन घरफोड्या आम्ही अ, अ, उघड केलेल्या आहेत. त्यामध्ये अ, सोन्या चांदीचे दागिने, त्याचप्रमाणे टी व्ही, घर घरातील उपयुक्त साहित्य आणि सिलेंडर अशा प्रकारचे अ, चोरी केलेले आम्ही अ, सर्व वस्तू रिकव्हर केलेल्या आहेत. एकूण ऐंशी हजाराचा मुद्देमाल त्यांच्याकडून हस्तगत करण्यात आलेला आहे. हे अ, दोन्ही आरोपी जे आहेत ते अ, पोलीस स्टेशनच्या रेकॉर्डवर आहेत. त्यांच्यावरती घरफोडीचे, मोबाईल चोरीचे तसेच तीनशे चौऱ्याण्णव, तीनशे ब्याण्णव सारखे गंभीर गुन्हे सुद्धा यांच्यावरती अ, दाखल आहेत. आणि अ, यांचे विवाह वगैरे झालेले आहेत, पण स्वतः काम कोणतं करत नाहीत. कुटुंब चालवण्यासाठी आणि उदरनिर्वाहासाठी हे चोऱ्या करत आहेत.
INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ माहिन पठान की रिपोर्ट।